नमस्कार मैं हूँ तीर्थों प्रोकाश विश्वास आज बात करते हैं कि लाइफ में सबसे इंपोर्टेन चीज़ क्या है हर किसी के लिए लाइफ में सबसे इंपोर्टेन जो है वो है सैटिस्फेक्शन और हैपिनेस दो तरह के लोग है दुनिया में इस परस्पेक्टिव से पहला जो आम तोर पे देखा जाता है मैटेरियलिस्टिक लोग जो की मैक्सिमम लोग ऐसा ही है मैटेरियलिस्टिक है 99% से भी ज़्यादा जैसे की हम लोग और सेकेंड केटेगोरी में आते हैं जो है बहुत स्पिरिच्वल जो रियलाइस कर पाते हैं किसी तरीके से हम लोग तो नहीं कर पाते हैं एक्सपिरियन्स कर पाते हैं सुप्रीम सोल को एक स्पिरिच्वलोенच को जो बहुत स्टॉईलिस्टिक होते हैं spiritually और उनको शादी करने की जुरुवत नहीं होता है, वो जो male female attraction है, इनके beyond जा पाते है, materialistic चीजों के beyond जा पाते है, तो इस तरह के लोगों के लिए सबसे important है, realization of supreme soul, हमरे लिए ये चीज बहुत irrational लग सकता है, क्योंकि हम experience नहीं कर सकते, हम दो चीज कर सकते, तीन चीज कर सकते actually, या तो हम believe कर सकते, या disbelief कर सकते, या तो agnostic रह सकते, बीच में, neutral रह सकते, क्योंकि हम experience नहीं कर सकते, ये मैं पहले बता रहा हूँ, जो less than 1% लोग है, उन लोगों के लिए जो valid है, हम लोगों के लिए, क्या है, materialistic लोगों के लिए, जो greater than 99% है, वो मैं थोरा बाद में बता रहा हूँ, तो इस तरह के लोग, जो less than 1% है, spiritual लोग, monk type के लोग, इन लोग के लिए, realization of supreme soul बहुत important है, और supreme soul के manifestation हम भी है, इनसान, हम लोग गिरे हुए आत्मा है, low quality आत्मा, हमारे लिए realize करना मुश्किल हो जाता है, connection बनाना मुश्किल हो जाता है, जो की science के beyond है, ज sure के बहुत सारे manifestations है, low category में, इनसान आते है, देव आते है, देव यान की इंद्र, फिर अगनी देव, यह सब, जो heaven में रहते हैं, heaven कुछ अच्छा जगा नहीं है, heaven भी आर्थ जैसा ही है, वहाँ पर happiness ज्यादा है, यहाँ पर suffering तुरह ज्यादा है, और बाकी ज्यादा च्छोली God's कहना नहीं चाहिए, तो हम लोग यह तीन तरह के जो लोग है, इनमें से ज्यादा, इनके अंदर ज्यादा difference है नहीं, ठीक है, इसके उपर है ब्रह्मा, उसके उपर है विश्नु, उसके उपर शीव है, उसके उपर महाशीव, फिर परम महाशीव, फिर इस तरह infinite level है, जो इश्वर है, परम आत्मा है उनका, और infinite universes भी है, और वहाँ पे भी दूसरे इश्वर है, जितना superior quality की आत्मा हूँ, जितना हम low quality आत्मा से उपर quality की आत्मा तक जाते हैं, तो जो life span है, वो बढ़ता है, जैसे कि इनसान के life सौ साल के सपस है, लेकिन ब्रह्मा के life लाखो करोरो साल है, और जो महाशीव है, उनके life हमारे लिए तो infinite है, वक्त के साथ साथ जो supreme soul से इनके power कम हो जाते हैं, और black holes तयार होते हैं, destruction की वज़े से, और जो उपर वाले level के जो इश्वर है, वो नीचे वाले लेवल की इश् बनाते रहते हैं, क्योंकि infinite levels हैं, और अभी मैं बात करता हूँ, जो हम लोग है, greater than 99% लोग, 99.99% हो सकता है, हम materialistic लोगों के लिए सबसे important क्या है life में, इसको लेके एक research study हुआ है, Harvard University के लोगों ने ये किया है, लिंक मैं दे दूँगा, Harvard University था या कुछ और था, मैं लिंक दे दूँगा, ठीक है, description box में आप देख सकते हैं, comment में भी देख सकते हैं, 80 years, सबसे लंबा research study किया गया है, human life के उपर, 80 years के life study, on happiness, ठीक है, तो सबसे important चीज है, healthy relationship, good, healthy, long term relationship, life में सबसे important है, और relationship के अंदर, बहुत से relationships है, parent, children relationship, फिर friends के अंदर, जो relationship है, लेकिन सबसे important जो है, husband, wife का relationship, husband, wife का relationship ही, life में जितना भी relationship है, सबसे intense है, और सबसे important है, और इसके लिए eligible होना परता है, हम लोगों को, और इसमें eligible होने के लिए, जो male and females है, इनके जो role से ही अलग-अलग है, जो male है, उन्हें eligible होने के लिए income चाहिए, resource provide करना चाहिए, क्योंकि basic human nature है, एक female, एक male से, partnership में आने के लिए, resource protection मांगती है, तो life में सबसे important क्या है, इसको मैं फिर से बता रहा हूँ, life में सबसे important है happiness and satisfaction, happiness and satisfaction होने के लिए, materialistic लोगों के लिए, सबसे important है, अच्छे relationship, अच्छे relationship में, अच्छे relationship में के लिए eligible होने के लिए, अच्छे relationship में आने के लिए, एक मर्त को, एक man को, males को, अच्छे से पढ़ाई करना, successful बनना, hard work करना, important है, पैसा कमाना important है, लेकिन, लड़कियों के लिए, बात थोड़ा अलग है, लड़कियों के लिए भी, education important है, career important है, लेकिन, सबसे important नहीं है, एक research study हुआ था, जहाँ पे working women को, questions पूछा गया, western world में, USA में, psychologists ने, एक research study, questionnaire के रूप में, किया था, कि life में सबसे important चीज़ क्या है, working women को, यह पूछा गया, तीन चीज़ में से, दो चीज़ में से, एक है, career, income, और दूसरा, family relationship, उनके लिए, family relationship सबसे important है, career से भी ज़्यदा, लेकिन, लर्कियों के लिए, education important है, obviously, और career, भी important है, क्योंकि, financial security, होना, अच्छी बात है, होना चाहिए, actually, क्योंकि, although, यह feminine nature है, resource पाने की, dependent होने की, male partner के उपर, लेकिन, unfortunate, misfortunate situations हो सकता है, जैसे कि husband का death, husband का paralysis, फिर separation हो सकता है, separation होना नहीं चाहिए, separation होना बहुत खराब है, ठीक है, एक broken marriage को अच्छा किया जा सकता है, लेकिन, जब divorce होता है, तो बाकी marriages में divorce होने का संबबना और भी ज्यादा वर जाता है, तो divorce हर हाल में avoid करना चाहिए, except exceptions, provided आपकी partner narcissistic ना हो, narcissist ना हो, हमरे society में ये कहा जाता है, कि बच्पन से कहा जाता है, कि लड़कियों के लिए सबसे important है, career, career पे focus करो, ठीक है, career important है, लेकिन सबसे important नहीं है, career important है, financial security important है, खाड़ा आप समय में परिशानी ना हो, अगर financial situation सही नहीं है, अगर husband का income कम है, तब income करना चाहिए, लेकिन कोई ऐसा compulsion नहीं रहना चाहिए, अगर husband सही income करता है, तो उन्हें अपना एक हिस्सा, housewife को देना चाहिए, थर्टी थाउजन के असपास हर महीने, और कोई compulsion नहीं होना चाहिए, कि enough income अगर है, तो compulsion नहीं होना चाहिए, income करना ही परेगा, क्योंकि, हाँ, इसका valid reason भी है, लोग, लगिया जो है, income करना चाहती है, housewife बनना नहीं चाहती, क्योंकि, हमारे society में, be little किया जाता है, छोटे नजर से दिखा जाता है, housewives को, servant के साथ compare किया जाता है, लगिया भी करती है, घर का काम करना नहीं चाहती, लेकिन यह important है, servant, housewife काम को substitute नहीं कर सकता, ठीक है, एक लगिया के life में सबसे important है, मा बनना, बच्चा होना, ठीक है, pregnancy, और, इस particular time में, हर किसी को support की जरुरत है, protection, resource की जरुरत होती है, और वो provide कर सकता है, जो men, वो ही कर सकता है, यह reality है, human nature, human nature को समझना है, कोई propaganda में नहीं पढ़ना है, कोई propaganda के चकर में, फिर right wing, left wing, गूगल leftist है, feminist, feminism को support करता है, Google, आप देखेंगे, अब अगर support, sorry, आप अगर search करेंगे, तो आप देखेंगे की, जो websites, feminist propaganda को support करता है, वो higher rank करता है, Google में, और आप research studies देखिए, समझिए, human nature को समझना है, propaganda के चकर में नहीं पढ़ना है, किसी ideology के चकर में नहीं पढ़ना है, और research studies भी unbiased होना चाहिए, unbiased source से होना चाहिए, बहुत सरे biased research studies है, articles है, जहाँ पर कोई ज़्यादा data दिखाया नहीं जाता है, बस बताता है कि यह ऐसा किया गया, ऐसा result मिला, वो biased है, ठीक है, बहुत सरे biased researches, research websites भी है, अब बच के रहना, ठीक है, मैं आशा करता हो, आप जिन्देगी में successful हो, बाद में मिलते हैं, फिर से मिलते हैं,